खरगोन शहर से इत अंचल में मंगलवार को मुस्लिम बस्तियों में इदुल फितर का उल्लास चाया रहा हलाकि शहर में कर्फ्यू के कारण मज़ित और इद्गा में दिखने वाला उल्लास घरों तक ही सिमट कर रह गया शहर में साम्टदाई खिंसा के चलते 10 अप्रेल से लगा कर्फ्यू 22 दिन भी जारी रहा जो संभवत्या खरगोन में एतियसिक हैं तनाव भरे हालातों के चलते प्रसासन ने अक्षे तरतिया और इद का तेवार साथ होने से कर्फ्यू अवधी में दी जाने वाली धिल भी न समाज अदा की इस दोरान पुलीस का भी सकत पहरा नजर आया सामविक मुबारक बात देने का माहूल नहीं दिखा खरगोन से जैनत गुपता की रिपोर्ट अगे नए आयाम करने के लिए तयार है क्या नामे अपका नासिर घान पुरुपत्यसी बहुजिन समाज करें अपने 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 घरों में ही इत की नमाज करियो और अल्ला से दुआ करिए जिसा अपना जेस पेले सुप सांती में था उस तरीके दभाय चारा वापसी हो अपने अपने जो पेले सी गंगा जमना सरस्कती जो था तैजीब वो पूरी हो जाए और अल्ला से यही दुआ है और हमेसा यही दुआ रहेगी कि कुछ गलत काम अपना ही हो है क्या नाम है अपका मेरा नाम अज्जल अली स्याद खरुपत्य समाज का राश्टी तेवा हु लुकादार लोगों का हमारे वोड़ों का भी आदेश ता और सासन का भी आदेश था जिए लिगलंग अपने घर पर रहें के नमाद अधाए कि जाए लिए तबन है अपने इस तर पर ऊपर ही रहें करना है और इसके लिए मुलकुमें अमन जेन सनामती की जो है दूआ की गई और हमारे सेर में भी जर्मन सांति इसके लिए अल्डा ताला से दूआ की वे मुक्तियार खान करो हुआ हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल आज जर्बिल 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबस सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना फुलें